नमस्कार TheRedMike के दर्शकों, मैं हूं sanketupadhyay. इस देश में आप किसी भी चीज को लेकर के गौरवान्वित महसूस हो जाइए, बहुत खुश हो जाइए, अपने अंदर पॉजिटिविटी भर लीजिए, सब कुछ कर लीजिए। सरकार आपको एक ऑब्वियसली एक कारण से कहेगी कि भाई पॉजिटिव बात ही करो, सरकार के हिसाब से नहीं चलना चाहिए। आपके आसपास भी जनरली आउटलुक पॉजिटिव होना चाहिए, ये बात भी मानते हैं। लेकिन जब कोई ये बताएगा कि हम बहुत विकसित हो रहे हैं और अमृत काल आ रहा है और शौर्य आ रहा है और गजब हो रहा है, देश आगे बढ़ रहा है, तो एक पैमाना इसको नापने का जो सबसे बड़ा पैमाना है कि एक देश अपने बच्चों को किस तरीके से ट्रीट कर रहा है, देश में जो बच्चे हैं उनकी क्या स्थिति है, और अगर वो पिक्चर खराब है तो फिर मैं इसको अमृतकाल नहीं मानता और किसी को भी इसको अमृतकाल नहीं मानना चाहिए। और सरकार की जो आदत होती है वाहवाही लूटने की और ये कहने की कि मतलब कितना गजब काम कर रहे हैं हम, मतलब भाई वाह क्या नहीं कर दिया, खुद सरकारी आंकड़े ये बताते हैं कि आप कितने पानी में हैं और देश के बच्चों की क्या स्थिति है। इसी सरकार के कार्यकाल में जो कि अमृतकाल के दावे करती है, उसकी आज पोल खोल सरकारी आंकड़ों ने खुद कर दी है। कैसे कर दी है, आइए आपको वो बताते हैं। सरकार से एक सवाल पूछा गया कुपोषण के बारे में, Malnutrition के बारे में। आप जानते हैं ये हमेशा से एक दिक्कत रही है हमारे देश में, बच्चों में कुपोषण। सरकार एक चीज करती है जिसको कहते हैं पोषण ट्रैकर, यानी कि जो बच्चों को खाना दिया जा रहा है या उनके जो हेल्थ पैरामीटर्स हैं उनमें पोषण कितना है उसको ट्रैक करने के लिए एक एंड्रॉयड का ऐप भी बनाया गया है जिसको कहते हैं पोषण ट्रैकर। हमारा वास्ता इन सब चीज़ों से इस लिहाज से भी रहा है क्योंकि एक अपनी पिछली संस्थान में करीब पाँच साल तक हम एक अभियान से जुड़े रहे जिसमें कुपोषण को लेकर के और स्टंटिंग को लेकर के और वेस्टिंग को लेकर के एक संस्था, एक प्राइवेट संस्था जो है वो बहुत काम कर रही थी। तो सरकारी आंकड़े हों, ज़मीन पर एनजीओज की मदद हो, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के तहत काम किया जा रहा हो, महिला स्वास्थ्य को लेकर के काम किया जा रहा हो और उससे बच्चों का स्वास्थ्य कैसे सुधरा हो, इसमें एनजीओज और सीएसआर और कॉर्पोरेट्स क्या कर सकते हैं उसका तो अनुभव था, लेकिन सरकारें क्या जिम्मेदारी निभा सकती हैं इसका आभास और एहसास भी था। और ऐसे लगता है अब ताज़े आंकड़े जो सरकार की तरफ से आए हैं उसमें सरकार को अपनी पीठ थपथपाने के बजाय अपनी नाकामी की ओर भी जरा नजर डालनी चाहिए।
एक तरफ तो आप 80 करोड़ लोगों को राशन दे रहे हैं, पीठ थपथपाते हैं कि मुफ्त में राशन दे रहे हैं, लेकिन ये खाक पीठ पीठ आपने थपथपाई क्योंकि जो आपके खुद के आंकड़े हैं, जो women and child development ministry की तरफ से आए हैं, जो अब संसद में सवाल पूछने पर आप ही ने मुहैया कराए हैं, उसके हिसाब से इस देश के 36% बच्चे जो कि 5 साल से कम उम्र के हैं वो स्टंटेड हैं। स्टंटेड का मतलब क्या हुआ? यानी कि उनकी ग्रोथ नहीं हो रही है उस तरीके से जैसे होनी चाहिए। 17% बच्चे जो हैं उनका वजन कम है, वजन जितना होना चाहिए, और ये सब पोषण के ही, मतलब पोषण के हिसाब से ही मेजर किया जाता है। तो 17% बच्चे जो हैं वो 0 और 5 साल की उम्र में, यानी कि सबसे क्रूशल जो उम्र होती है बच्चों की, जिसमें उनका नर्वस सिस्टम डेवलप हो रहा होता है, जिसमें उनके मांसपेशियां जो हैं वो डेवलप हो रही होती हैं, मन मस्तिष्क डेवलप हो रहा होता है, सारी चीज़ें डेवलप हो रही होती हैं, सबसे चंचल उम्र बच्चों की। और उस उम्र के 0 से 5 साल में 17% बच्चे जो हैं वो वजन उनका कम है, जिसको कहते हैं अंडरवेट है। 36% बच्चे जो हैं वो स्टंटेड हैं और 6% बच्चे जो हैं वो वेस्टेड हैं। और मैं इनकी परिभाषाएं अभी आपको बताऊंगा थोड़ी देर में। ये women and child development ministry के आंकड़े हैं। स्टंटेड, वेस्टेड और अंडरवेट जो हैं, ये आप ये समझिए, ये सबसे प्रमुख पैमाने होते हैं कुपोषण को मेजर करने के एक देश में। और अगर आप इसको जोड़ दें, आप जानते हैं इस देश के लगभग 60% बच्चे कुपोषित हैं। 60% बच्चे एक देश के कुपोषित हैं और आप बनने निकले हैं अमृतकाल, आप बनने निकले हैं 2047 में गजब का भारत। मैं नहीं मानता। जिस देश के 60% बच्चे कुपोषित हों वो देश महान नहीं हो सकता। हम महान बन सकते हैं लेकिन है नहीं। नहीं बोलेंगे मेरा भारत महान। 60% कुपोषित बच्चों के साथ तो नहीं ही बोलेंगे। अब आप तय कर लीजिए कि आ, ये आपको देशद्रोह की कैटेगरी में इसको रखना है या राजद्रोह की कैटेगरी में रखना है इस बात को, या किस भी कैटेगरी में रखना है। जिस देश में 80 करोड़ लोगों को मुफ्त राशन की जरूरत महसूस हो रही है, जिस देश के 60%, करीब करीब 60, 59% बच्चे जो हैं वो कुपोषण की श्रेणी में आते हैं, तो फिर आपने क्या ही शासन किया है और क्या ही हासिल किया है। दो बड़े पैमानों पर विफल दिख रहे हैं आप।
इसको तो सही नहीं ठहराया जा सकता किसी भी तरीके से। अब आप ले आइए दर्जनों सरकारी आंकड़े और बताइए कि नहीं, इसको इस तरीके से देखिए, उसको उस तरीके से देखिए। मोटी मोटी बात यह है कि ये एक विफलता का प्रमाण है, जीता जागता प्रमाण है। अब ये किसी से छुपा हुआ नहीं। वेस्टेड का मतलब क्या होता है? जैसे कि मैंने बताया, अब मैं एक एक करके बताऊंगा। It refers to children who are too thin for their height, indicating acute malnutrition often due to recent and severe weight loss. Wasted का मतलब यह होता है कि आपने हाइट तो खींच ली, हाइट आपकी बढ़ गई, लेकिन आपका वजन उस अनुपात में नहीं बढ़ा है। क्यों? क्योंकि आपको पोषण नहीं मिल रहा है, खाना नहीं मिल रहा है। और जब ऐसा होता है तो इसको कुपोषण का एक पैरामीटर माना जाता है। तो जो वेस्टेड हैं, आप ये समझिए कि वो देश भर में 6% बच्चे वेस्टेड हैं। अब मैं आपको बताता हूं अगला स्टेटिस्टिक कि मतलब और क्या-क्या चीजें इसमें होती हैं। मैंने आपको वेस्टेड के बारे में तो बता ही दिया। अंडरवेट वो लोग होते हैं जिनका वजन कम होता है उनकी उम्र के हिसाब से। ये वेस्टेड से थोड़ा सा अलग है, क्योंकि वेस्टेड में आपकी हाइट हो गई और वजन नहीं बढ़ा। अंडरवेट में आपका वजन ही नहीं बढ़ा, जिसमें स्टंटिंग और वेस्टिंग दोनों ही चीजें आ जाती हैं। तो अंडरवेट कितने बच्चे हैं इस देश में, आप ये समझिए कि 17% बच्चे इस देश में अंडरवेट हैं। तो ये तो स्थिति है, मतलब 6% बच्चे तो हाइट बढ़ गई लेकिन वजन नहीं बढ़ा, और 36% बच्चे जो हैं वो स्टंटेड हैं, ग्रो नहीं कर रहे हैं। तो ऐसी स्थिति में आप क्या चीज सेलिब्रेट कर रहे हैं, ये आप अपने आप से सवाल पूछ लीजिए। ये सवाल पूछा गया था लोकसभा में women, women and child development minister Annapurna Devi से, और उन्होंने ये आंकड़े दिए हैं, अ, जून 2024 के, जिसमें 8.57 करोड़ बच्चे जो कि, अ, 6 साल से कम की उम्र में हैं उनको मेजर किया जाता है, जिनमें से 35% स्टंटेड थे, 17% जो है, अ, अंडरवेट थे और 6% जो है वो वेस्टेड थे। ये सब तमाम जानकारी हैं। अब आपको राज्य के हिसाब से आंकड़े दे दें, क्योंकि ये तो नेशनल फिगर है ना, तो, अ, स्टेट वाइज क्या स्थिति है आपको वो बता दें। उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा स्टंटिंग है, 46.36%। मतलब वो उत्तर प्रदेश जिसमें, अ, कसीदे पढ़े जाते हैं कि बहुत सुधर रहा है और बहुत बेहतर हो रहा है, जिसकी, अ, राजनीति जो है वो कभी दिल्ली आती है, कभी, अ, लखनऊ में रहती है, और वहाँ राजनीतिक बवाल मचता रहता है। राजनीतिक रूप से सबसे प्रधानमंत्री जिस प्रदेश से सांसद हैं, जहाँ से योगी आदित्यनाथ हैं, जहाँ से सारे लोग, मतलब वो सबसे क्रूशल स्टेट, वहाँ सबसे ज़्यादा कुपोषण का एक जो पैमाना है वो प्रदर्शित हो रहा है। छियालीस दशमलव तीन छः प्रतिशत बच्चे जो हैं वो स्टंटिंग के शिकार हैं। लक्षद्वीप में छियालीस दशमलव तीन एक प्रतिशत, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश में चौवालीस दशमलव पाँच नौ प्रतिशत और इकतालीस दशमलव छः एक प्रतिशत, ये स्थितियां हैं। अब ये कौन सी सरकार द्वारा शासित राज्य हैं ये मैं आपके ऊपर छोड़ता हूं, मैं राजनीति में नहीं जाना चाहता हूं, जाने की जरूरत भी नहीं है। नेशनल शेम की बात है, वो आपको हर किसी को दिख रहा है। वेस्टिंग जिसके बारे में मैंने आपको बताया था, जो अक्यूट Malnutrition यानी कि कुपोषण का भी मतलब सबसे जो भयानक स्थिति होती है, उसकी स्थिति क्या है। लक्षद्वीप में तेरह दशमलव दो दो प्रतिशत बच्चे इससे प्रभावित हैं। बिहार और गुजरात में नौ दशमलव आठ एक और नौ दशमलव एक छह प्रतिशत बच्चे जो हैं वो कुपोषण के इस पैरामीटर के हिसाब से प्रभावित हैं। और ये सारी चीजें जो हैं वो इसलिए होती हैं कि आपको या तो खाना नहीं मिल रहा है ढंग से और पोषण नहीं मिल रहा है। एक कुछ लोग होते हैं वो खा तो लेते हैं लेकिन किस तरीके का खाना खा रहे हैं वो भी अपने आप में एक बहुत बड़ा पैमाना होता है कि आप खा तो खूब रहे हैं लेकिन क्या खा रहे हैं, पोषण मिल रहा है वो नहीं मिल रहा है। तो इन सब पैमानों में भी हमारे बच्चे जो हैं वो इस कदर प्रभावित हैं। अब आप देख लीजिए कैसी स्थिति है। और ये जो वेस्टिंग मैंने आपको बताया, इसमें बहुत सारे बच्चे बीमार हो जाते हैं, उनको डिजीजेज हो जाते हैं और उसमें उनको क्योंकि इलाज ठीक से नहीं हो पाता है या बहुत लंबा समय लगता है रिकवरी करने में, तो उसमें भी बिहार, गुजरात, लक्षद्वीप, आप ये समझिए ये लोग सब बहुत ही बहुत ही ज़्यादा है यहाँ पर। बिहार, गुजरात कौन शासन कर रहा है आपके ऊपर छोड़ता हूं, राजनीति से ऊपर का मुद्दा है। गोवा जो है वहां पर स्टंटिंग सबसे कम है, ठीक है, पाँच दशमलव आठ चार प्रतिशत है। वेस्टिंग जो है वो पॉइंट एट फाइव परसेंट है। अंडरवेट जो बच्चे हैं वहाँ पर दो दशमलव एक आठ प्रतिशत है। लेकिन गोवा छोटा राज्य है, तो यहाँ पर अगर आपको इस तरीके की स्थिति दिख रही है तो ये नेशनल एवरेज जो है उसमें एक छोटा सा ही कंट्रीब्यूटर है। आज अपने आप से सिर्फ और सिर्फ एक सवाल पूछिए, आप विकसित भारत बनाना चाहते हैं, मैं भी यही चाहता हूं, हम सब यही चाहते हैं। आप भारत को तेजी से ग्रो करते हुए देखना चाहते हैं, सब यही चाहते हैं। भारत को समृद्ध देखना चाहते हैं, हाँ हम सब देखना चाहते हैं। लेकिन भारत समृद्ध होगा जीडीपी से नहीं, भारत समृद्ध होगा अमीर कितने अमीर हो जाएंगे उससे नहीं, भारत समृद्ध होगा बहुत सारे लोग गरीबी रेखा से ऊपर उठ जाएंगे सिर्फ उस पैमाने से नहीं। अपने ह्यूमन इंडिसीज यानी कि ह्यूमन इंडेक्स पर भारत ऊपर जा रहा है या नहीं, उसका सबसे बड़ा प्रमाण होता है कि भारत अपने बच्चों को किस तरीके से ट्रीट कर रहा है। और अगर भारत के करीब 60 प्रतिशत बच्चे कुपोषण के शिकार होंगे तो आप करते रहिए बंद कमरे में मीटिंग मीटिंग, आप करते रहिए नीति आयोग की मीटिंग मीटिंग, आप करते रहिए स्टेट्स में मीटिंग मीटिंग और लगाते रहिए अपने पोस्ट पोस्टर वाहवाही के। हकीकत, सच्चाई जो है वो आपके बयानों से परे है। इस देश के 60 प्रतिशत बच्चे कुपोषण के शिकार हैं और ये शर्म की बात है, महानता की बात नहीं। ये कार्यक्रम देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। प्लीज आप भी बताइएगा कि आप क्या महसूस करते हैं। फिर मिलेंगे किसी और कार्यक्रम के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।